Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
ये जो क्वेश्चन में हम लोग एक atomizer का बात करते हैं, एक atomizer का बात करते हैं हम लोग आ, ये देख रहे हैं तो ये जो ट्यूब है, ये जो ये जो बल्ब है ना, ये हम लोग compressed करते हैं। ये जब compressed करते हैं तब क्या होता है कि ये जो हॉरिजॉन्टल ट्यूब है BC, इधर से क्या होता है, ये जो हम लोग ये ये बल्ब जब हम लोग compressed करते हैं तब ये जो BC से एक एयर फ्लो करते हैं, ये जो एयर फ्लो करते हैं, ये एयर फ्लो करते हैं उसका मतलब इधर का एयर का वेलोसिटी क्या हो रहा है, वेलोसिटी बढ़ रहे है। Therefore according to Bernoulli's equation, वो मैं बाद में एक्सप्लेन करता हूँ आपको अच्छा से atomizer क्या है। अभी हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। रिड्यूस्ड प्रेशर जो फॉर्म होते हैं उसके वजह से vertical ट्यूब से ये जो पार्टिकल्स है, इधर Liquid पार्टिकल्स जो है, ये इधर सब Liquid पार्टिकल्स है, ये Liquid पार्टिकल्स क्या है कि ये vertical ट्यूब से ऊपर आते हैं and is then spread out. Okay, that is atomizer. Okay, अभी हम लोग को बोल रहे हैं कि प्रेशर इन द बल्ब हम लोग को बोला गया है कि P A plus P A, P A plus P, where P A is the atmospheric pressure and P is the gauge pressure. Okay, तो हम लोग को पूछ रहे हैं कि V is the speed of air in BC. ये जो BC जो हॉरिजॉन्टल ट्यूब है उसमें स्पीड ऑफ एयर हम लोग को दिया है V। तो हम लोग को पूछ रहे हैं कि V कितना होना चाहिए so that the liquid in liquid rise to BC. Okay, इधर से Liquid ऊपर तक राइज करने के लिए ये जो वेलोसिटी ऑफ एयर है इधर का वो कितना होना चाहिए हम लोग को पूछ रहे। ओके, तो मैं आपको atomizer का फंक्शन बता देता हूँ। atomizer क्या है कि इधर हम लोग Liquid भरा भर दिया है। ओके, इधर हम लोग का Liquid है, ये लेवल तक सपोज Liquid है। ओके, जब हम लोग ये बल्ब जब प्रेस करते हैं, इधर एक बल्ब होते हैं, ये जब बल्ब जब प्रेस करते हैं तब क्या होता है कि इधर से एयर क्या होते हैं, मूव करते हैं, एयर एक वेलोसिटी में मूव करते हैं। तब एयर का इधर का वेलोसिटी ज़्यादा हो रहा है, मतलब क्या है, इधर प्रेशर कम होगा। अकॉर्डिंग टू बर्नौलीज इक्वेशन हम लोग को पता है कि P A plus half rho V square plus rho G H is a constant. इधर क्या होगा, वेलोसिटी ज़्यादा हो रहा है मतलब प्रेशर कम होगा, प्रेशर कम हो जाएगा मतलब इधर का जो Liquid पार्टिकल्स है वो इधर राइज करके आएगा, वो इधर क्या करेगा, प्रेशर कम है, इधर प्रेशर ज़्यादा है तो इस इधर से प्रेशर क्या करेगा, राइज करके इधर आएगा, फिर इधर से इधर जो Liquid पार्टिकल्स आते हैं वो स्प्रे आउट कर देते हैं। तो ये है atomizer का फंक्शन। ओके, तो हम लोग को अभी बोला गया है कि एब्सोल्यूट प्रेशर इन बल्ब, ये जो बल्ब है उसमें कितना प्रेशर है, P A plus capital P है, पर P is the gauge pressure. Okay, हम लोग को पता है कि according to Bernoulli's equation we can say that taking point A and point, ये जो BC में कोई भी पॉइंट हम लोग लेते हैं, ये सेम हॉरिजॉन्टल पॉइंट अगर हम लोग ले रहे हैं तो सेम हॉरिजॉन्टल पॉइंट हम लोग ले रहे हैं तो we can say that according to applying Bernoulli's theorem, according according to Bernoulli's theorem at A and हम लोग इधर एक पॉइंट लेते हैं suppose D, okay, at A and D, okay, we can say that Pressure at A plus pressure, uh, atmosphere, sorry, pressure at A plus half into rho into VA square plus rho GH is equal to uh, ये दोनों सेम हॉरिजॉन्टल लेंथ है, therefore हम लोग rho GH कंसिडर करने का ज़रूरत नहीं है। It is equal to P B C. ये जो प्रेशर एट डी क्या है, it is nothing but the pressure at B, pressure at B C. मतलब ये जो BC करके जो vertical वे है ना, उधर uh, ये जो उधर एक यूनिफॉर्म प्रेशर होगा, therefore we can write pressure D as pressure B C plus half into rho into rho area, rho क्या है, रो एयर का एयर है, into V square, velocity of air square, velocity of air square है। ओके, ये भी ए है। ओके, लेकिन इधर हम लोग को पता है कि बल्ब में कोई वेलोसिटी नहीं है एयर का, वेलोसिटी ए नहीं है एयर का, उधर क्या है, velocity of A is equal to zero, velocity of A is equal to 0. At A, at A, at this point we know that velocity of air is equal to 0. Therefore इधर हम लोग लिख सकते हैं कि P A is equal to, हम लोग को दिया गया कि atmospheric pressure plus gauge pressure, it is equal to P B C plus half into rho air into V square, velocity with which the, uh, speed, uh, sp-, uh, air, uh, with velocity with which the air moves through BC, वो है V, वो हम लोग लिख दिया है। अभी, अभी हम लोग को चाहिए, अभी हम लोग को क्या चाहिए, अभी हम लोग को ये पता है कि हम लोग अगर BC का प्रेशर अगर हम लोग ले रहे हैं तो, तो we know that at this point, at a point here, ये पॉइंट हम लोग लेते हैं E, we know that at point E pressure at E is nothing but pressure at BC plus क्या हो जाएगा, ये जो इतना जो वाटर कॉलम है, ये जो वाटर कॉलम राइज हुआ है एच डिस्टेंस का, वो हो जाएगा rho G H. Rho is the density of the liquid, rho is nothing but the density of the liquid है। ओके, तो हम लोग लिख सकते हैं it is equal to P B plus, P B C plus rho G H. इधर से हम लोग को पी BC मिल जाएगा। पी ई क्या है, atmospheric pressure है, atmospheric pressure minus rho into G into H, it is nothing but इधर क्या है, P is equal to P zero, atmospheric pressure हम लोग को बोल सकते हैं। देखो P B C is equal to P zero minus rho G H. इधर हम लोग को पी BC का एक इक्वेशन मिला है, P B C is equal to P zero minus rho, P B C is equal to P A plus P is equal to P B plus half rho V square. तो हम लोग इधर से हम लोग अगर पी BC निकाल रहे हैं, इधर से हम लोग अगर पी BC लिख रहे हैं तो, तो हम लोग को मिलेगा P B C is equal to P zero plus P minus half into rho A into V square, that is half into rho A हम लोग को दिया है कि 1.3 है divide by 2 into V A, velocity of air square.
Okay, अगर ये दोनों हम लोग इक्वेट कर रहे हैं तो equating these two, equating these two, ये, ये दोनों सेम लेफ्ट हैंड साइड है, therefore we can equate both. Therefore equating these two we can write as P0 minus rho GH is equal to P0 plus P minus 1.3 divided by 2 into V square, velocity of the air square. It is equal to P0, P0 cancel, we can write as minus rho GH is equal to P minus 1.3 divided by 2 into V square. हम लोग को पूछा है कि वेलोसिटी v का वैल्यू कितना होना चाहिए, v हम लोग लिखते हैं नथिंग बट ये हम लोग इधर लेके जाएगा, ये उधर लेके आएगा, therefore P plus rho GH, okay, P plus rho GH क्या होगा 1.3 divided by 2 into V square. Cool. अभी हम लोग लिखते हैं इधर से v square is equal to P plus rho G H into 2 divided by 1.3. From this we can get velocity v must be equal to, uh, क्या होना चाहिए root of 2 divided by 1.3 into, into क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा P plus rho G H. Okay, ये है हम लोग का v. It is equal to v का वैल्यू क्या है 2 divided by 1.3 into root of P plus rho G H. तो हम लोग का आंसर क्या है, we will get a value, it is nothing but root of P plus rho G H divided by क्या हो जाएगा 2 divided by 1.3 is equal to 0.65। तो ये है वेलोसिटी का वैल्यू, इतना वेलोसिटी है तो ही हम लोग को क्या कर पाएगा, इतना हाइट ऊपर तक क्या आएगा, ये लिक्विड उड़ के आएगा। Okay set.